पर जगह जगह लगा दिया जिससे युवक दिनेश गंभीर रूप से जुलस गया जिसका इलाज राजीव गांधी सामान्य अस्पताल में चर रहा है अकबरपुर गांव के रहने वाले दिनेश बलाई ने बताया कि गांव के रहने वाला गिर्राज काफी समय से अपने साथी के साथ मिलकर तांत्रिक पने का कार्या करता था गिर्राज वह उसके साथी बनवारी ने फोन करके दिनेश को अपने मंदिर पर बुलाया और वह वहा तलवार को गर्म कर उसके जगह जगह शरीर पर लगा दी और गर्म सरिया जीफ पर लगा दिया जिससे वा बुरी तरह जुलस गया उसके बाद। दिनेश जैसे घर नहीं पहुँचा तो उसका छोटा भाई मुकेश उसको ढूढने के लिए निकला वा मंदिर पर पहुँचा जहां मुकेश को मंदिर का गेट बंद मिला वा उसके अंदर से दिनेश के चिल्लाने की आवाज सुनाई दी उसके बाद वा दोड़ा दोड़ा गर पहुचा और अपने घर वालों को लेकर मंदिर पर पहुचा जहां घर वालों ने देखा कि दिनेश के जगह जगह गरम तलवार से वार किया हुआ था और वो बुरी तरह गंभीर स्थिती में जुलसा हुआ था तांत्रिक गिर राज वो उसके साथी बनवारी ने दिने उसी लेकर पहुँचे जहां से गंभीर स्थिती होने के चलते उनको राजीव गांधी सामान्य अस्पताल में रेफ़ कर दिया जहां दिनेश का इलाज चर रहा है घायल दिनेश ने बताया कि गिर्राज में उसके साथी बनवारी काफी सालों से गाउंग में अपने घर पर मं जहां दिनेश की बली चड़ा देते इस मामले की सूचना पुलिस को लगी पुलिस ने मौके पर पहुँचकर घटना का जाय जा लिया और मामला दर्जकर तांत्रिक गिर्राज वह उसके साथी बनवारी की पुलिस तलाश कर रही है आतम इस तरी कि बनवार लियुत न कीज़ा से फिर्फ़ लिए बनवार अन्दर रहा है सजा लिए फिर वह जो पुलिस पुलिस गरें थी क्रण्यम कनि उसके साथ में एक और काम वा लिए तो खिर पता नहीं उन्समे अंदर कुछ ऐसे या गए फिर उनने नने तलवार अलवार से जला दिया हाथ वार भी करें है तौई रहे नहीं अपका कोई पुरानी रंजीत क्यों एक नहीं मेरे इसाफ़े तो कुछ नहीं है लेक। है को फैले को पता भी नहीं किसी का कर दो कर दो